तत्वों की उचित सायोजन से बनता है हमारा वैक्टितो एक बार राजा मिलिन भीक्चु के पास रे भीक्चु का नाम नाक्सिंदा राजा ने भीक्चु से पूचा महराज एक बात बटेए आप गाते हैं कि हमारा वैक्टित इस्धीर नहीं है जी उस्वेब में कुछ नहीं है तो फिर जो आपका नम नाकसे ने या नाकसे नो कौन है क्या सीर के बाल नाकसे ने विक्षुने का ऐसा नहीं है राजा ने फिर पूछा क्या ये दाथ, मस्तिस्क, मांस, आदी नाकसे ने विक्षुने का नहीं राजा ने फिर पूछा फिर आप बताएं क्या आकार, संसकार, समस्त वेदनाई नाकसे ने विक्चु ने कहा नहीं राजा ने फिर प्रस्न किया क्या ये सब वस्तुई मिलकर नाकसे ने या इनके बाहर कोई ऐसी वस्तुई है जो नाकसे ने विक्चु ने कहा नहीं आप राजा बोले तो अफिर नागसिन कुछ नहीं है जिसे हम अपने सामने देखते हैं और नागसिन कहते हैं वो नागसिन कौन है अब विक्चु ने राजा से पूछा राजर क्या आप पेदल आये हैं राजा ने कहा नहीं रत पर विक्चु ने पूछा फिर तो आप जरुन जानते होंगे कि रत क्या है क्या ये पता का रत हैं राजा ने कहा नहीं विक्चु बोले क्या ये पहिए या धूरी रथे राजा ने कहा नहीं विक्चु ने पुछा क्या ये रस्या या चापुक रथे राजा ने कहा नहीं विक्चु ने पुछा क्या इन सब के बाहर कोई अन्य चीजें जिसे हम रथ करते हैं राजा ने कहा नहीं विक्ष्य ने का तो फिर रत कुछ नहीं है, जिसे हम सामने देखते हैं और रत करते हैं वो क्या है। राजा ने का इन सब चीजों के एक साथ होने पर इसे रत का आ जाता है। विक्षिन न कहा, राजन इसमें ही आपकी जीडियासा का हल छीपा है, जिस परकार इन वस्तों के उची तालमेल से रत्म निर्मान हुआ है, ठेक उसी परकार अगनी, भृत्वी, आकास, जड़ और वायू इन पाच तत्वों के समुचित संयोजन से बना सरीर ही नाकसे थे, इसके इंदिरिक्ट कुछ नहीं, निसकर्स, किसी वस्तों को सही आकार इसके घटकों के उचीत संयोजन से ही मिलता है, इसके बाद ही कोई तत्व अपनी संपूत्ता तक पहुंचता है, याद रखे, व्यक्तित्व का अर्थ, यानि की परसनलिटी का संबद, उन गराईयों से हैं, जो हमारी जेतना को विक्सित करती है, अर्था जो हर छन हमारे वैवार, आचरन और हमारी चेस्टाओं में अव्योवित्त होती रहती है, इस परस्ट है, व्यक्तित्व का अर्थ, यानि की एक्स्टर्नल फेक्टर्स, जैसे की रुपरंग, चलडाल, पहनावा, बोल चाल आदिसे नहीं है, इसके आंत्रिक गुनों यानि की इंटर्नल फेक्टर्स और इस्टिंसिक क्वालिटी से भी है, जैसे चरित्र बल, इच्छा सक्टी, आत्र विश्रास, मन्किक, एकागरता, इत्रादी, इस परकार के व्यक्तित का आर्थ, व्यक्तित के ब्रहमन गु काते हैं, जो कि भी किसी छेत्र में स्थाई सवलता का प्रमुक अंग मानी जाती है,